हाँ जी, गुड मॉर्निंग एवरीवन। तो आप सभी को जैसे कि पता चल ही गया होगा, एक बार फिर से welcome है आप सभी का अपने इस YouTube channel Regnaar nursing classes में। तो डियर नर्सिंग कैंडिडेट्स, आज की जो ये मॉर्निंग है आप सभी के लिए, स्पेशली पंजाब के उन कैंडिडेट्स के लिए बहुत ही ज़्यादा फ्रेश रहने वाली है, क्योंकि आ चुकी है Baba fridkot की जो नई वैकेंसीज हैं वो। ठीक है भाई, तो एंड तक वीडियो को जरूर देखिएगा। जिनका ये डाउट है कि मैम वेबसाइट पे शो नहीं हो रहा है, ये हमें मिल नहीं रहा है, फॉर्म कैसे अप्लाई करना है, ऑल that सारी चीज़ें मैं एक्सप्लेन करने वाली हूँ। एक बार नज़र डालिएगा, जो भी बच्चे सिलेक्शन लेना चाहते हैं उन बच्चों के लिए ये वीडियो रहने वाला है, तो एंडिंग तक ज़रूर देखिएगा वीडियो को। सारी चीज़ें मैं एक्सप्लेन करूँगी आप लोगों को यहाँ पे। ठीक है भाई, तो ये है अपना Baba fridkot staff nurse के लिए फोर मंथ का लाइव थ्योरी बैच, जिसमें रैंक फर्स्ट आप ला सकते हो कि मैम रैंक फर्स्ट जैसे इन बच्चों को मिला। ठीक है भाई, ये है अपनी ऐप जो आप इंस्टॉल कर सकते हो, Regnaar Nursing Academy. आईफोन वाले बच्चे डायरेक्टली मुझे मैसेज कर सकते हैं व्हाट्सएप नंबर पे। Regnaar nursing academy rank first जो था भाई सोनिया, जो कि आपके प्रीवियस कैंडिडेट्स में से था। ये हैं वो सितारे जिन्होंने पंजाब में सिलेक्शन लेके एम्स बठिंडा और Baba fridkot, डीआरएमई, इन सारे जो इंस्टीट्यूट्स हैं उनमें सिलेक्शन लेके अपने माँ बाप का नाम रोशन किया। आपको इतने सिलेक्शंस, चाहे कहीं भी कोई भी एकेडमी हो पंजाब के, अगर आप किसी भी एग्ज़ाम में सिलेक्शन लेना चाहते हैं तो आप श्योरली ज्वाइन कर सकते हैं Regnaar Nursing Academy को। तो जो भी कैंडिडेट्स ज्वाइन करना चाहते हैं अपने रिव्यूज़ देख के, और लिस्ट ये थोड़ी लंबी रहेगी, ठीक है, आप रिव्यूज़ ऑलरेडी यूट्यूब पे डाले हुए हैं, देख सकते हैं बच्चों के हर एक एग्ज़ाम में, चाहे वो P I L B S Mohali का एग्ज़ाम रहा हो, चाहे Baba fridkot staff nurse का। तो आज ही अपना बैच ज्वाइन कर सकते हैं नंबर पे कॉल करके, मैसेज करके। अब मैम प्रॉब्लम ये है कि वैकेंसी सिर्फ 120 है, तो भैया आप लोगों को तो सिर्फ एक ही चाहिए है, ठीक है ना। एक दो कैंडिडेट ने बोला मैम 120 ही आई है, तो भाई तैयारी तो शुरू करो। डीआरएमई की वैकेंसीज, डीएचएस की वैकेंसीज आ रही हैं आगे, उनके लिए भी तो आप लोग फॉर्म अप्लाई करोगे ना, तो आप लोग तैयार तो रहो एटलीस्ट वैकेंसीज के लिए कि मैम चलो हमें प्रिपरेशन करना है, ठीक है ना। तो आप लोग भाई अपनी प्रिपरेशन आज से ही स्टार्ट कर सकते हो बिना देरी किए। तो W W dot B F U H S dot A C dot in की ऑफिशियल वेबसाइट पे आपको छः तारीख से ये जो नोटिफिकेशन है कल तक वहाँ पे भी डल जाएगा, ठीक है, अभी दो दिन है, तो आप लोग ऑफिशियल वेबसाइट पे जाके अपना फॉर्म फिल कर सकते हैं। 120 वैकेंसी है भाई, मेरा दावा है कि जो कंटेंट आप लोगों को प्रोवाइड करवाया जाएगा 120 के 120 सिलेक्शन आपको Regnaar Nursing Academy से मिलेंगे, क्योंकि जो प्रीवियस सिलेक्शन है आप देख सकते हो उन बच्चों ने भी कितनी मेहनत की और उनके पीछे हम लोगों ने भी कितनी मेहनत की। तो हर एक चीज़ आपको मिलने वाली है, बस आप लोगों को पढ़ना है और पढ़ के अपने माँ बाप का नाम रोशन करना है। तो जिन भी बच्चों का सपना है गवर्नमेंट जॉब लेना, जो ओवर एज हो रहे हैं या फिर एक लिमिट पे खड़े हैं कि मैम इसके बाद एग्ज़ाम ही नहीं दे पाएंगे। तो ऐसे बहुत सारे बच्चे हैं, सबके वीडियोस रिव्यूज़ डाले हुए हैं, एक बार देख के ज़रूर ज्वाइन करें अपने श्योर सिलेक्शन के लिए Regnaar Nursing Chandigarh को। अप्रोक्स जो एज रहेगी वो थर्टी सेवन के लगभग रहेगी इसमें, तो आप लोग जो थर्टी सेवन तक के बच्चे हैं जनरल कैटेगरी तक तैयार रहिएगा। आपकी एज लिमिट अगर इतनी है तो आप श्योरली अपना जो एग्ज़ाम है वो दे सकते हैं। G N M B S C दोनों अप्लाई कर सकते हैं, ठीक है। बाकी की जो डिटेल्स है जैसे ही ऑफिशियल वेबसाइट पे डाल दिया जाता है सारी इन्फॉर्मेशन आपको दे देंगे। Thank you, thank you so much.